आप भोजन का कौन सा हिस्सा पसंद करेंगे, बड़ा, मध्यम या छोटा? शायद बड़ा है ना? जितना ज्यादा उतना बढ़िया। खैर, आज हमारे गैंग का सामना हर तरह के भोजन से होने वाला है और भाग्य ही तय करेगा कि खाने के लिए कुछ अच्छा किसे मिलेगा। तो लड़कियों, क्या तुम लोग तैयार हो? बिल्कुल। कितना बड़ा स्नीकर है। सच में भी बहुत बड़ा है। मुझे सामान्य आकार का मिला है, फिर भी मेरे छोटे वाले से अच्छा है। बहुत छोटा। हाँ, यह अच्छा नहीं हुआ। दुखी होने की कोई बात नहीं है, बिल्कुल नहीं होने से थोड़ा होना अच्छा है, इसलिए मैं इसके मजे लेने जा रही हूँ। मुझे शुभकामनाएं दो। अजीब है। जैसा मैंने कहा था, यह स्वादिष्ट है। ओलिवर, अब तुम्हारी बारी। वास्तव में मुझे पता नहीं कि मुझे कांटा और चाकू चाहिए, लेकिन यह मुझे पता है कि मैं इसे खाना चाहता हूँ। मैं बहुत उत्साहित हूँ। बस बहुत हो गया, यह अपना कांटा चम्मच वापस लो। ठीक है, अपने हाथ से खाओ। हाँ, मैं खाऊंगा क्योंकि इसे ऐसे ही खाना चाहिए। कितना गंदा। तुम दोनों ही मूर्ख हो। किसे परवाह है कि तुम कैसे खाते हो, खासकर तब जब ये बहुत सारे हों। वो मैं तुम सभी की गिनती भी नहीं कर सकता। मुझे पता है, है ना ये बहुत अच्छा? अरे, इसे हमारी तरफ मत फेंको। ठीक है, चिल्लाने की कोई जरूरत नहीं है। जरा इस बिल्डिंग को तो देखो जो मैंने बनाया है। और 1 2 3, तुम्हें सबसे ज्यादा चॉकलेट भी मिला है और इसके साथ फाउंटेन भी। मैं सभी चॉकलेट बार को इस पर लगाऊंगी और मेरे पास स्नीकर फाउंड्यू है। अब खाओ दोस्तों। तुम कितनी अच्छी हो। धन्यवाद कमीला। मिल बांट कर खाने से ये और भी स्वादिष्ट हो गया। ओरियोज एकदम सही। यह कितना थोड़ा छोटा नन्हा सा कुकी है, यह उचित नहीं है। खैर, मैं तो बहुत खुश हूँ, मुझे बहुत सारे मिले हैं। मेरे पास बस एक सामान्य कुकी है, वह ठीक है। मुझे इन सभी को गिन लेना चाहिए। 1 2, मुझे पता है मैं क्या कर सकती हूँ। यह दूध इसमें मदद करेगा और हम इसके बड़ा होने का इंतजार करते हैं। हाँ, अब यह ज्यादा है और स्वादिष्ट भी। मुझे फ्रॉस्टिंग बहुत पसंद है, इसलिए मैं पहले उसे खाऊंगी। धन्यवाद, यह बहुत क्रीमी और स्वादिष्ट है। काश ये और भी होता। तुम कुकी के साथ क्या करने वाली हो? मैं एक नई फीलिंग का उपयोग करूंगी। मेरे पास यहाँ न्यूटेला का एक जार है। चॉकलेट कुकीज के अंदर चॉकलेट भरी हुई। इससे बेहतर और क्या हो सकता है? तुम सही कह रही हो, मैं इससे बेहतर कुछ नहीं सोच सकता। जोर से पकड़ो। बू! नहीं, ये तुमने क्यों किया? अब मेरी वह ट्रीट खो गई है जो मैंने अपने लिए तैयार की थी। माफ करना, तुम बहुत अधिक समय ले रही थी। तुम्हें पता है मैं क्या लेकर आया हूँ? देखो, तुम लोग वास्तव में कुछ खास देखने वाले हो। तैयार हो? इसे देखो, एक विशाल ओरियो। इस बार मुझे निश्चित रूप से एक कांटा और चाकू चाहिए। मैं खुद को रोक नहीं पा रही हूँ, मुझे भी चाहिए। मेरे बारे में मत भूलना। स्वादिष्ट। शांत हो जाओ, यहाँ बहुत है।
Okay.
और अधिक कैंडीज लाओ। विशालकाय स्किटल्स। मेरा सामान साइज का है और इंद्रधनुष के सभी रंग इसमें है। पता नहीं इसको छांटने में कितना समय लगेगा। लाल और पीला। यह वास्तव में सुंदर लग रहा है। देखो मैंने इसे क्या बनाया है और इसका स्वाद तो कमाल का है। विकी, क्या तुम यह देख रही हो? अरे हाँ, उसके साथ कुछ तो गड़बड़ हो रहा है। जब आपको भूख लगी होती है तो हर एक टुकड़ा अमूल्य होता है। तुम लोग मुझे इस तरह से क्यों देख रही हो? ओ, बस ऐसे ही। क्या ये धब्बे कहाँ से आ गए? लगता है कि मुझे स्किटल से एलर्जी हो रही है। अब मेरी बारी है अपने कैंडी को खाने की। यह लाजवाब है। अब उसके बालों को देखो। मैं देख रहा हूँ। कमीला, क्या तुम्हें हमेशा से लाल बाल पसंद थे? अरे यह क्या? नहीं, मुझे पसंद नहीं। अरे यार, ये तो बहुत अच्छा है। मुझे भी ऐसे मजेदार बाल चाहिए। और नीला मेरा पसंदीदा रंग है। स्वादिष्ट और सुंदर। मुझे नहीं लगता कि तुम जैसा चाह रही थी वैसा हुआ है। देखो। <laughs> मेरे लंबे सुंदर बाल कहाँ हैं? ये काम क्यों नहीं किया? ठीक से देखो विकी, यह काम कर चुका है। मैं एक एलियन की तरह लग रही हूँ। वाह, चिप्स! पर बहुत बुरा, यहाँ बहुत कम है। मुझे बहुत सारे मिले हैं, एक पूरा कैन। मेरे पास जरूरत से बहुत ज्यादा है। मैं अपनी कैन का ऊपरी हिस्सा देख भी नहीं पा रही हूँ। अरे वाह, कितना सारा! चलो देखते हैं अंदर क्या है। इतनी बड़ी चिप्स मैंने आज तक नहीं देखी और इसका स्वाद भी कमाल का है। अब मेरी बारी है। मैं चिप्स का एक टावर बनाने जा रहा हूँ जो बहुत ऊंचा होगा आकाश को छूते हुए। देखो कितना अच्छा है। अरे नहीं, <laughs> और ये नीचे आ गया। कोई बात नहीं, चिप्स अभी भी यहाँ है और अब मैं इसे खा सकता हूँ। मुझे भी चिप्स मिले हैं, हालांकि मैं उसे निकाल भी नहीं पा रही हूँ। बेचारी कमीला। यह ट्वीजर है जो अब मेरी मदद करेगी। तो अब हम सब आनंद ले पा रहे हैं अपने। क्या मेरा खत्म हो गया? लेकिन मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मैंने अभी शुरू किया था। सुनो विकी, क्या तुम मेरे साथ शेयर करोगी? हाँ हाँ, ले लो। वाह, बहुत बढ़िया। यहाँ अभी भी बहुत कुछ है। मैं निश्चित रूप से पेट भरकर खाऊंगा। क्या तुम सच में फंस गए हो? ओलिवर, मेरी मदद करो तुम लोग, जल्दी खींचो। 1 2 3। तुम दोनों का शुक्रिया। वाह, रंगीन कॉटन कैंडी, और इतने सारे कि कभी खत्म नहीं होंगे। पर सभी को उतना नहीं मिला है और मुझे तो बहुत ही कम मिला है। खैर, जितनी जल्दी मैं खाऊंगी उतनी जल्दी दूसरे दौर में आगे बढ़ सकती हूँ। और यह अब मैं इसे एक बार में ही खा सकती हूँ, जो स्वाद से भरपूर है।
Okay.
मैं इसके लिए बहुत उत्साहित हूँ। यह सीधे मुंह में घुल जाता है। केवल मुंह में ही नहीं घुलता है। इसे गायब होते देखना भी मजेदार है। क्या? नहीं, मेरा कॉटन कैंडी। ये तुम कैसे कर सकते हो? यह बहुत स्वादिष्ट लग रहा है। मैं इसका बदला जरूर लूंगी ओलिवर। विकी सुनो। ठीक है, मैं तुम्हारे साथ हूँ। ओलिवर देखो, क्या वो आइसक्रीम ट्रक है जो उधर आ रहा है? क्या तुम्हें नहीं दिख रहा है? देखो उधर उस तरफ। यह मुझे मौका मिला है। झूठ बोलना बंद करो, वह कुछ भी नहीं है। क्या तुम्हें शर्म नहीं आती विकी? मैं उसके बारे में नहीं जानती, पर मुझे शर्म नहीं आती। तुम दोनों ही एक नंबर की चोर हो। यह वैध है। क्या? ये सब बंद करो विकी। क्या? मैंने कुछ नहीं किया। तुमने मेरे सारे कॉटन कैंडी खा लिए। साबित करो, तुमने खुद ही खा लिए होंगे। ये मेरा पसंदीदा कैंडी, ये सबसे अच्छे हैं। मुझे तो सिर्फ एक ही मिले हैं, ये सही नहीं है। कितना स्वादिष्ट है, मुझे और चाहिए। सावधान रहो लड़कियों, मुझे एक बड़े हथौड़े की जरूरत होगी। निशाना सही लगना चाहिए। यह बहुत जोर से है। यह बंद करो ओलिवर। सब हो गया। अब मेरे पास मॉल्टेसर से बने हुए छोटे मीठे टुकड़े हैं खाने के लिए। कितना बढ़िया आइडिया है, मैं सच कह रहा हूँ। कमिला, बस ऐसे बैठे मत रहो, खाओ। हाँ, मेरे पास खाने के लिए एक पूरी बाल्टी भरकर है। इसे एक बार में खाने के लिए तो घंटों लग जाएंगे। मेरी मम्मी हमेशा कहती थी कि मेरे पास एक क्रिएटिव दिमाग है। मेरे इस चॉकलेट हार के बारे में तुम लोगों का क्या कहना है? तुम्हारी मम्मी सही कहती थी। सुंदर और स्वादिष्ट। और इसके बारे में क्या कहते हो? चॉकलेट बॉल दूध में तैरते हुए, बहुत बढ़िया। सभी खाने के मजे लो। बर्गर, बहुत बढ़िया। मैंने अपने जीवन में इतना बड़ा बर्गर कभी नहीं देखा है। इतने छोटे बर्गर को तो देखकर तो मेरा मन ही उदास हो गया। एकदम सही साइज। यह बिल्कुल भी सही नहीं है। आशा करता हूँ कि यह सॉस कुछ मदद करेगी। कितना गंदा लग रहा है, सच में बहुत गंदा। यह देखने में अच्छा नहीं लग रहा है, पर इसका स्वाद अच्छा है। और वैसे भी मैं क्यों परवाह करूं कि यह कैसा दिखता है। सब हो गया। और अब तुम थोड़ा मुझे दे सकती हो? बिल्कुल नहीं, यह मेरा है। और तुम एकदम असभ्य हो, मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा। विकी, वह क्या है? क्या? कहाँ? क्या तुम अभी भी यह सब अपने पास रखना चाहोगी जब यह तीखा हो? तुमने मुझे धोखा क्यों दिया? मुझे लगा कि कुछ है। मैं खाने जा रही हूँ।
यह इतना तीखा क्यों है? आह, हमने ड्रैगन को जगा दिया। उसे क्या हुआ? कितना भयानक। पर आगे बढ़ती हूँ। आखिर मैं इसे खाऊं कैसे? मैं तो इसे उठा भी नहीं पा रही, सब कुछ गिर रहा है। मेरे पास एक आइडिया है, यह ले लो। ठीक है, मैं कोशिश करती हूँ। धन्यवाद। यह क्या क्या गलत हो गया? आह, ओलिवर, एक भयानक विचार था। हाँ, तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं करना चाहिए था। लूसी सभी को आश्चर्यचकित करना चाहती है। और क्या आप उन सारे कप को देख रहे हैं? मुझे डर है कि ब्रिटनी और माइक की कुछ और ही योजना है जिसमें मजाक शामिल है। ओह, केवल समस्या यह है कि शरारत का अंत बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। लूसी अच्छी और वास्तविक तौर पर गुस्सा हो रही है और इसका बदला गंभीर रूप से लेगी। यह 100 परतों की चुनौती होगी।
Hey!
यह अच्छी तरह से शुरू हो रहा है। डोनट्स, इसे कौन पसंद नहीं करेगा? लूसी सबसे ज्यादा भाग्यशाली निकली और उसे बहुत सारे मिले हैं। जरा रुको, माइक लड़की को यह दिखाना चाहता है कि इतने सारे ट्रीट को कैसे संभालना है। ब्रिटनी के पास केवल एक है, बेचारी। लेकिन लूसी एक विशाल गगनचुंबी इमारत का निर्माण कर रही है जो लगातार बढ़ती ही जा रही है। सावधान रहो, इसे गिरना नहीं चाहिए। नहीं माइक, कृपया नहीं, मत करो। उसकी भारी छींक ने डोनट्स के पूरे निर्माण को एक झटके में गिरा दिया। यह जरूर ही एक भारी शक्तिशाली छींक रही होगी। वह डोनट्स टुकड़े टुकड़े होकर बिखर गए हैं। खैर, बहुत बहुत धन्यवाद माइक, तुमने काफी कम समय में सब कुछ कर दिया। अब लूसी को शांत करने कौन जा रहा है? चलो अब अतीत के बारे में भूलकर आगे बढ़ते हैं और इन स्वादिष्ट बर्गर को देखते हुए कौन परेशान हो सकता है? माइक को केवल एक ही मिला है और लड़कियों के पास उसकी तुलना में बहुत ज्यादा दिख रहा है। ब्रिटनी को अपने आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा है। उसने अपने जीवन में कभी भी इतने बर्गर एक साथ नहीं देखे हैं। वह तो गिनने तक की जहमत नहीं उठाना चाहती। उसे पता है कि वह बहुत सारे हैं। लूसी यह समझने की कोशिश कर रही है कि इतने सारे बर्गर को कैसे खाया जाए और वह एक बहुत ही मूल दृष्टिकोण के साथ जाने का फैसला करती है और उन सबको दबाकर एक साधारण संभालने लायक आकार का बनाती है।
Ooh.
जरा देखो उस छोटे से बर्गर को, उसके मुंह में डालने के लिए एकदम सही आकार। ब्रिटनी सोच रही है कि इस तरीके से उसे भी मदद मिल सकती है, पर इसके लिए उसको किसी की मदद की जरूरत होगी। ओह, उन्हें वास्तव में बहुत मजबूत होना चाहिए। वह इन सारे बर्गर को जमा कर एक बर्गर तैयार कर लेते हैं, पर अच्छी बात यह है कि इसमें अभी भी 100 बर्गर का स्वाद है। लेकिन इस तरह से कुछ भी मिटाया नहीं जा सकता और सारे बर्गर एक साथ प्रतिशोध के साथ वापस आ गया। ओह, इससे अच्छा महसूस नहीं हो सकता। माइक फिर से सबको ढक्कन हटाने को कहता है। लूसी ने अपना ढक्कन हटाया और वह बिल्कुल भी खुश नहीं है जो मिला है उससे। और माइक की प्रतिक्रिया भी बिल्कुल वैसी ही है, और ब्रिटनी की भी। केवल सादा ब्रेड? कितना उबाऊ। नहीं दोस्तों, निर्णय लेने में इतनी जल्दी मत करो। न्यूटेला ने टेबल पर अपनी जगह ले ली है, जो कि बहुत ही अच्छा है, पर इसके लिए हमें बर्तनों की भी जरूरत होगी। चाकू या चम्मच के बिना दिन बर्बाद हो जाएगा, इसलिए यहाँ यह है तुम तीनों के लिए।
Gosh. Oh.
कोई भी अन्य की तरह नहीं है और ब्रिटनी को वास्तव में कुछ विशेष अलग तरह का मिला है।
Hey.
Lucy पागलों की तरह हंस रही है, पर उसे ध्यान केंद्रित करने और यह पता लगाने की जरूरत है कि वह उस विशाल चम्मच का उपयोग कैसे करेगी अपने न्यूटेला स्प्रेड के लिए। वह इतनी भी मूर्ख नहीं है और इसलिए उसने तुरंत में समाधान खोज लिया।
Oh.
माइक को कुछ भी खोजने की जरूरत नहीं है और वह बस खुशी से खा रहा है। ब्रिटनी यह समझने की कोशिश कर रही है कि उस छोटी सी गुड़िया के हाथों के जोड़ों के साथ वह क्या करेगी। शायद इसे एक बार कोशिश करके देखना चाहिए। और वह करती है। बुरा नहीं है, पर यह स्पष्ट रूप से एक लंबा समय लेगा। उसे बहुत सारे ब्रेड मिले हैं। कोई बड़ा हाथ शायद जल्दी जल्दी यह काम कर सके।
Ew.
Britney ने सब तरफ चॉकलेट फैला लिया है, पर इसका स्वाद बहुत अच्छा है। अगर वह कुछ काम कर रही है तो वह कम देखभाल के साथ काम नहीं कर सकती। ओरियोस तो लाजवाब होते हैं, पर किसी के लिए भी एक काफी नहीं है।
Hey. Mm.
Britney को कुछ और मिले हैं जो कि अच्छा है, और इसका मतलब है कि बाकी सारे ओरियोज माइक का इंतजार कर रहे हैं।
Hey. Wow.
यह तो कुकी का पहाड़ है। रुको, इससे पहले कि तुम इसे खाओ तुम्हें इसकी परतें लगानी होंगी। यह तो बहुत मजेदार होता है। यह टावर बहुत ही अनिश्चित है, पर यह बहुत स्वादिष्ट है, इसके बारे में भूल नहीं सकते। यह तीनों पेशेवर आर्किटेक्ट नहीं है और यह गिर जाता है। किसी तरह की परेशानी या दहशत की जरूरत नहीं है। कुकीज कहीं गायब नहीं हो गए हैं और नीचे गिरने से उसके स्वाद में कोई बदलाव नहीं आता है। हालांकि माइक यह सब सुनने को तैयार नहीं है और वह ब्रिटनी पर इन सब का आरोप लगाता है और सारे कुकीज के टुकड़ों को ब्रिटनी की ओर बढ़ा देता है। खैर, अगर आपको ओरियोज मिले हैं तो आपको उन्हें खाना होगा। ब्रिटनी बिना किसी शिकायत के और बिना दूध के भी वो सारे कुकीज को खा रही है, जो कि और भी प्रभावशाली है। हॉट डॉग्स, आपको क्या अधिक पसंद है, ये या बर्गर्स?
Oh.
माइक का चेहरा बता रहा है कि उसे हॉट डॉग ज्यादा पसंद है और वह बहुत रोमांचित है कि उसे एक बार फिर से सबसे ज्यादा मिला है। पर सॉस नहीं, हमें इसे ठीक करना होगा। माइक थोड़ा परेशान है कि उसे क्या करना होगा, लेकिन नियम तो नियम है और उसे इसे मानना ही होगा।
Oh.
लड़कियां पहले से ही अपने व्यंजन को खाना शुरू भी कर दी, जो एक अच्छी योजना थी। अरे यार, ये बहुत ही ज्यादा है। माइक वास्तव में थोड़ा ज्यादा ही कर दिया और उसने अपनी प्लेट में पूरी गड़बड़ फैला दी है। मुझे नहीं लगता कि वह जानता था कि वह क्या कर रहा है, पर दोनों बोतलों को खाली करना जरूरी नहीं था।
Gosh.
अब बंद भी करो, क्या तुम ऐसा कर सकते हो? अब यह देखते हुए केवल एक चीज दिमाग में आ रही है, हम सभी एक ही बात सोच रहे हैं। अच्छी बात है कि माइक अच्छा लड़का है और आसानी से परेशान नहीं होता है।
Oh. Wow.
खैर, यह दौर बहुत मजेदार था, है ना? क्या यह बहुत शानदार नहीं होगा कि यह चुनौतियां बस चलती ही रहें?
Wow.
सकर्स!
Hey.
Wow.
क्या आपने इस चीज के फायदे के बारे में कभी सोचा है? हमने सोचा है। शुरुआत के लिए इसका आनंद हम लंबे समय तक ले सकते हैं, और अगर आपके पास ये बहुत सारे हैं जैसा कि ब्रिटनी के पास है, तब तो आपको आनंद अंतहीन होगा।
ऐसा लग रहा है कि वो सभी स्वादों को एक साथ मिलाने और उन सभी का स्वाद एक साथ लेने की कोशिश कर रही है। आखिर वो ऐसा कैसे कर रही है? क्या यह वास्तव में अच्छा विचार है ब्रिटनी? ओह, जैसा कि मैं इससे डर रही थी, यह बुरा हो रहा है।
Gosh.
Mic, तुम्हारे दोस्त को तुम्हारी जरूरत है। लूसी, तुम्हें भी इसकी मदद करनी होगी। यह गंभीर काम है। अब खींचो साथ में, तुम कर सकते हो। ओह, उनकी संयुक्त ताकत ने आखिरकार चाल चली।
Gosh.
शुक्र है कि इस पूरी प्रक्रिया में ब्रिटनी ने अपने दांत नहीं गंवाए। अब यह पूरे सप्ताह चलेगा। पता नहीं क्यों पर कोई भी इसे पहले देखना नहीं चाहता। डर लग रहा है। खैर, लगना भी चाहिए।
Gosh.
हम इस चुनौती का अंत प्याज के साथ कर रहे हैं और किसी को यह बहुत सारा मिला है और वो है ब्रिटनी। हमें तुमसे सहानुभूति है, पर हम इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते। इसकी गंध बहुत भयानक है और यह किसी भी तरह से आसान नहीं होने वाला है। हमारी तिकड़ी पूरी बहादुरी से अपने दांतों से प्याज को काटती है, यह जानते हुए भी कि यह बहुत बुरा होने वाला है। लूसी वास्तव में बहुत रो रही है। यह प्याज की गलती है। यह काम उसके बर्दाश्त के बाहर है। ब्रिटनी के लिए यह समय बहुत मुश्किल भरा है। आज ही के दिन उसने वाटरप्रूफ मस्करा का उपयोग नहीं किया। माइक इस सब के लिए तैयार नहीं था और वो जब वह देखता है तो डर जाता है। इसके लिए इन लड़कियों को दोष नहीं दे सकते। कोई भी मेकअप इस हमले को बर्दाश्त नहीं कर सकता था। दूसरे झलक में यह वास्तव में डरावना से ज्यादा हास्यास्पद था।
Oh.
क्या आपको हमारा वीडियो पसंद आया? इसे अपने दोस्तों के साथ साझा करें। उस लाइक बटन को दबाएं और कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि आप और क्या देखना चाहते हैं। फिर मिलेंगे दोस्तों।